आजी गाइज वेलकम बैक तु दे चैनल और इतने भी मेरे नई सब्सक्राइबर है उनको दिल से वेलकम है क्योंकि ये चैनल बहुत ही अमेजिंगली गाइज ग्रोग कर रहा है और आज जो ये ड्रीक्रीट कर रहा हूं में टॉपिक की प्रोटीन की इंपोर्टेंस क्या है ह हमारी बॉड़ी के लिए तो जो भी नए सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए बहुत इंफरमेशन वीडियो होने वाला है और जो मेरी पहले की ओडियंस है उनके लिए भी एक क्रिवीशन है और अगर आप इस चैनल को अल्रेड़ी सब्सक्राइब नहीं किये हुए है तो मे वीडियो में क्या अच्छा लगा है तो आज का टॉपिक है कि प्रोटीन हमारी बॉड़ी के लिए क्यों इंपॉर्ट है और क्या हमें सप्लीमेंट से ही प्रोटीन पूरा करना है या हम डाइट से भी पूरा कर सकते हैं तो आज हम हर मित को अनकवर करेंगे और हर उस चीज प्रोटीन को कि रहता है और क्लाइंट के साथ में लिए लла भी और खाल चुरुराय चालोचन बादा है यह क्यों व्लटीन क्यों की चीप रहा है और दिन में कितना बिव काहना चाहिए वह छिरू करते हैं इस वेडियो को तो देखें प्रोटीन एक simple macronutrient है जो की आज के टाइम में इतनी advertisement and marketing हो चुकी है तो प्रोटीन प्रेटली सबको पता हिए कि क्या होता है अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूं यह 9 essential amino acids से बनता है और यह प्रोटीन क्या करता है हमारी body के अंदर एक building block का काम करता है जिसके बहुत ही numerous functions है from cell to muscle to our bone density हर function के लिए protein is required तो अभी गाइस प्रोटीन हर इनसान खाता है वो चाये supplement से खाए या वो डाइट से खाए कोई कम खाता है कोई ज्यादा खाता है तो उसके बाद question आता है कि प्रोटीन कितना चाहिए देखिए अभी हम यहा एक वो इंसान जो एक normal day-to-day activity कर रहा है और जिम नहीं कर रहा है पहली category वो फिर second category जो इंसान workout actually में कर रहा है अपनी you know कुछ भी activity चाहे वो running हो cycling हो walking हो या जिमिंग हो body weight training हो calisthenic हो crossfit हो swimming हो any sport any activity तो हो है second category तो guys first category वाले जो लोग है उसमें हमें protein at least 0.8 gram per kg body weight तो मतलब हम 70 kg का एक इंडिविजूल ले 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 थे example के तोर पे तो उसे कितना protein चाहिए होगा पूरे दिन में at least 56 grams of protein 56 to 60 gram always target for higher side lower side पर कभी focus मत करना का है हमेशा nutrients में maximum range को पकड़ना है okay तो 56 to 60 gram of protein अभी आपको calculate कैसे करना है जस्ट गूगल और यूसम ट्रैकिंग आप जिसमें आपको इसली पता लग जाएगा for example आप अगर छे चपाती खा रहें दिन में तो एक चपाती में 3-4 gram protein होता है और साथ में मिलते हैं फाइबर मिलता है और हमें थोड़ा बहुत फैट भी मिलता अगर उसके उपर फैट यूज कर रहे हैं यहांटा गूंदे के टाइम फैट यूज कर रहे हैं तो वह अगर छे रोटी खारा इंसान तो आप 18 gram के करीब प्रोटीन यहां से पुरा कर रहे हैं फिर आप दिन में रोटी खाली तो खाते नहीं होंगे सब्जी खाते होंगे दाल खाते होंगे तो उसको आप कर सकते हैं कि कि आप एक डाल का बाउल एक लेशिए कि आप कितने ग्रैम का डाल एंडर्ट टू वन फिफ्टी ग्रैम इंडियन घर में खाया जाता है तो उसकी अगर कैलरीज आप गूबल पर चेकर करेंगे तो पंदरा से बीस ग्राम प्रोटीन आपको वहां से मिल जाता है उसके पॉपुलेशन इस वेजिटेरिन पीपल तो वहां पर क्या होता है प्रोटीन डेफिशेंसी अभी मुझे चाहिए साट ग्राम आएं मीटिंग अरूंट 30-40 ग्रैम तो अभी वह 10-20 ग्रैम जो डेफिशेंसी है उसकी वज़ा से क्या होता है हमारा मसल लोस हेर लोस हमारे से अगर तो यहां अगर सकते हैं मैं प्रोटीन सोया चंगो is a very great source of protein आप बीन्स आप ट्वाइब फ्रूट्स ये सब चीजे थोड़ा सा जालक खाते हैं तो यूल हैब more protein in your diet अभी ये clear हो गया अभी protein supplement की जब बात करते हैं तो कौन सा ब्रैंड हमें यूज करना चाहिए इंडियर मार्केट में वीडियो के मैं लास पार्ट में बताओं आपको तो जरूर देखिए पूरा वीडियो अभी सेकिंड के लोग हमने समझ लिया कि फर्स्ट के लोग जो है वह कितना प्रोटीन उन्हें खाना चाहिए चाहे वह मेल हैं दोनों पर हम और वह सेम ही लगाएंगे फॉर्मुला अभी आते हैं अथलीट लोग जो एक्टिव लोग हैं उनके लिए प्रोटीन रिक्वार्मेंट इस अगें डिफरेंट हैं छोड़े बच्चों की रिक्वार्मेंट इस अगें डिफरेंट प्यूद्ट चोड़े बच बहुत सारे अथलीट बहुत सारे इस्पारिंग इंड्वीज्वल्स यंग लड़के लड़कियां फोलो कर रहे हैं तो उनके लिए यह पार्ट रहेगा जिसमें हम यह डिसक्स कर रहे हैं कि कितना ग्राम प्रोटीन चाहिए तो अभी आप नोट कर सकते हैं लीन बॉड़ी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो उसमें क्या होगा कि माल लीजिए मैं कहता हूं मेरी बॉड़ी का फैट परसेंटेज 20 परसेंट का मतलब है कि मेरी बॉड़ी में जो सकतर किलो है उसमें से 20 परसेंट वेट डैट मीज अरॉंड 14-15 केजी इस फैट तो अभी हमने क्या करना है उसको कर देना उसमें से माइनस अभी बचा हमारे पास 55 kg अभी 55 kg में पानी भी है बोन की देनसिटी है तो यह हमारा लीन बॉड़ी वेट हम बोलेंगे जिसमें इसमें फैट हम काउट नहीं कर रहें तो 55 kg योर लीन बॉड़ी भीइट as per 70 kg अभी हमें at least इसका 1 to 1.5 gram of body weight lean body weight protein को hit करना है तो अगर 55 kg का इंसान 70 kg वाला 55 kg lean body weight वाला इंसान को at least 70 to 80 gram of protein चाहिए चाहिए अगर वो एक अच्छा जिम workout कर रहा है और अगर आप beginner हैं तो 1 to 1.5 gram if you are advanced athlete जो बहुत ही 2-3-4 सालों से training कर रहा है you can go for 2 gram per body weight तो lean body weight तो उससे क्या होगा you will see amazing gains और amazing difference in your body अभी आपको इस तरीगे से अपने protein को calculate करना है Google पे और traps पे जागे आप देख सकते हैं कि इस चीज में कितना protein है if you want I'll make another video जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस चीज में जो basic atleezm जो रोज की चीजे खाते रोटी दाल चावल दूद पनीर इन सब में कितना 100 gram में कितने कितने calories है I'll definitely make a video on it और मैं full day of eating shoot करूंगा तो उसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे मैं without tracking calories protein goal hit करता हूं तो गाइस मेरा जैसे वेट है 90 kg around 90 kg तो lean weight मैं अपना 70 kg के करीब लेता हूं 70 to 75 kg अभी उसमें 70 to 75 kg के साब से मैं कोशिच करता हूं कि I get at least 100 gram of protein जिससे मेरा मुसल मास नेचुरली बहुत ही अच्छा गेन हो रहा है और मेरी स्ट्रेंथ भी बिल्डप हो रही है so this is the right way to start your protein goals उसके बाद डाइट से आप जितना मर्जी प्रोटीन लीजिए so if you add a supplement तो वह आपकी performance को enhance करेंगा because it is a quick way to get protein in with least amount of calories और 90 to 95% protein अगर आपको मिल रहा है किसी चीज में so why not invest your money in that क्योंकि हम बार की और चीजों पर इतने पैसा कर देते हैं अभी बड़े-बड़े अभी मैं देख रहा है कि अपने घर को तोड़ फोड़ के नए तरीके से रिनुवेट कर रहे हैं तो वेची is a very good thing going with the trend but going with the trend अभी fitness का भी तो trend चल रहा है इम्मुनिटी का कितना trend चल रहा है तो कितने लोग अपने शरीर पर इंवेस्ट कर रहे हैं very few people आप देखे सुबह पांच बजे शे बजे उटके देखे वेडी फ्यू पीपल आउट देर इंडविंट तो वह बहुत ही कम लोग है यह मेनत कर रहे हैं वेस्ट कर रहे हैं अपने पर इस देखे इंकम यू और तो इस ग्रेट मनी फ्यू और यू यू है तो शप्लीमेंट की बात करें तो शप्लीमेंट में आप निव्यू अगर हम और प्लांट प्रोटीन की बात कर रहे हैं सल्टिफाइड और गैनिक फार्म्स वहां से चीज बनके आ रहे हैं और क्या चाहिए और फिर एक्सेस वेप्रोटीन कमिंग फ्रॉम डिरेक्ली फ्रॉम पोलैंड एंड यूएस इंडिया में कुछ नहीं बन रहा है प्य प्रोटीन के लिए भी आते रहे हैं whenever I drink another brand of protein I feel difference in my urine जब मैं urine pass कर तो I can smell the protein तो पता लगते की protein जा रहा है पूरा absorb नहीं हो रहा है when I drink whey protein from excess ऐसा कुछ नहीं होता है तो that is the difference but ऐसा नहीं कि वो protein भी खराब है absorption is different of every protein आप plant protein लेंगे तो उसकी 100% absorption है आपके body में कोई bloating नहीं करेगा कुछ नहीं करेगा and even vegans भी उसको use कर सकते हैं तो vegans and vegetarian के लिए plant protein is the best test सबसे best care कोई taste नहीं आप smoothie बनाएंगे fruits राइफटे सब को डालके तो आपको जो टेस्स आप बनाना चाते हैं जो आपका seasonal fruit उसका flavor ले सकते हैं तो आपको information amazing लगी होगी और ऐसे वीडियो इंफोर्मेशनल वीडियो के लिए आप चैनल को like करें comment करें नीचे आगे बताएं अभी protein का यह वप सारे myths दूर हो गये होंगे तो अभी मैंने वीडियो भी बना रखें कि major source of vegetarian non vegetarian पर भी बना दूंगा कि non vegetarian में कितने gram में कितना protein होता है vegetarian में कितना gram कितना protein होता है आप ऐसी प्यार देते रही है और नए subscribers को फिर से दिल से welcome क्योंकि बहुत motivation मिलता है जब सुबह उठो तो पांच-दस subscribers नए अड हो जाते हैं तो ऐसा लगता है कि यार मेरी family कितने इच्छे से extend हो रही है तो अब ही हमें वेरी सून सबसे पहले 10 के करना है फिर व्यार रणिंग फो हंडर के तो हमें अंडर के इस चैनल को लेके जाना है तो वी नीड यू सपोर्ट और ऐसे ही community का ग्रोव करते रहेंगे love you and peace out मिलते एक लिए वीडियो में